Friends, welcome to your channel catalyst Soni and this is Soni Singh. Friends, exam का टाइम आ चुका है और आप लोग हमसे बहुत सारे क्वेश्चन कर रहे हो और हेल्प भी मांग रहे हो। उसी में से एक हमारे स्टूडेंट ने ये पूछा है हमसे और हमसे ये रिक्वेस्ट भी किया है कि मैम इस पर भी वीडियो बनाइए। उनका क्वेश्चन है कि किस तरह से exam में जो है स्पीड में लिखें। तो देखिए, सबसे पहले तो इसके लिए आपको प्रैक्टिस करनी पड़ेगी। एक तो आप अपने दिमाग में लेकर के चलिए आपको ये प्रैक्टिस करना, दूसरा और लिखने का थोड़ा सा तरीका, थोड़ा सा टेक्निक जो मैं आपको बताऊंगी तो आप लोगों को लिखने में जो है वो हेल्प मिलेगा। और उसी तरह से अगर प्रैक्टिस करके आप जाओगे तो डेफिनेटली आप लोगों को exam में जो है उसका बेनिफिट देखने को मिलेगा। सो, आज मैं इस वीडियो में आपको बताने वाली हूँ कि किस तरह से जो है आप exam में स्पीड में लिख सकते हो और सही राइटिंग के साथ भी लिख सकते हो, क्योंकि मैं स्पीड में लिखने का मतलब कभी भी नहीं बोलती हूँ कि आपका राइटिंग जो है वो गंदा या रफ होना चाहिए। सो फ्रेंड्स, आज इस वीडियो में हम लोग यही डिस्कस करेंगे। तो अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं या फिर चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ जब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए एंड बेल आइकन को हिट कर दीजिए। बहुत जल्द जो है हम लोग यूपी बीएड एंट्रेंस का भी पेड क्लास लाने वाले हैं, तो जो भी स्टूडेंट्स इसमें रजिस्ट्रेशन करवाना चाहते हैं, जो व्हाट्सएप नंबर दिया गया है उस पर आप रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं। चलिए अब हम चलते हैं अपने कॉपी में। कॉपी में मैं लिख करके आपको रियलिटी के साथ दिखाऊंगी किस तरह से आप स्पीड बढ़ा सकते हो। सो फ्रेंड्स, आप यहाँ पे देखिए, आपको स्केल, पेन और ये कॉपी, इस पे मैं एग्जैक्टली आपको बताने वाली हूँ। सबसे पहले तो आप स्केल से अपने साइड में जो है लाइनिंग करेंगे। एक स्केल का पूरा लाइनिंग होना चाहिए और इस साइड में भी करेंगे तो इधर में आप हाफ स्केल का लाइनिंग कीजिएगा, पूरा का लाइनिंग आपको करने की ज़रूरत नहीं है। ये इतना मैंने लाइनिंग कर लिया। अब आपको लिखना कहाँ है तो यहाँ लिखना है। लिखने का तरीका, जैसे क्वेश्चन नंबर वन का मैं डायरेक्ट आंसर ही लिखूंगी, क्वेश्चन लिखूंगी नहीं। मान लीजिए आप वृद्धि लिख रहे हो तो वृद्धि का आपको डेफिनेशन यानी परिभाषा लिखना है, तो यहाँ पे हमने इस तरह से किया। अब इसको मैं बता रही हूँ कि एक लाइन में लिखने का एक टेक्निक होता है। जैसे कि अगर मैं बताऊँ कि वृद्धि क्या है, तो वृद्धि जो है शारीरिक परिवर्तन को हम वृद्धि कहते हैं, ठीक है। शारीरिक परिवर्तन को वृद्धि कहते हैं को अब यहाँ पे मैं लिखूंगी वृद्धि कहते हैं। इसमें मैंने एक टेक्निक यूज़ किया है जो मैं अभी आपको बताऊंगी वो कौन सा है, कहते हैं। देखिए इसको क्या बोलते हैं कि एक लाइन में आप कितने वर्ड्स लिख सकते हो। मेरा जो मोस्ट ऑफ होगा ना कि क्योंकि आपको एक साइज छोटा नहीं रखना है, तो आप एक लाइन में, जैसे यहाँ पे मैंने वृद्धि लिखा है, यहाँ शारीरिक हुआ, यहाँ परिवर्तन हुआ को, तो इसका मतलब कि एक लाइन में मेरा चार से पाँच वर्ड्स जाएगा। कितना जाएगा? चार से पाँच शब्द मैं एक लाइन में लिखूंगी। इसका प्रैक्टिस जरूर कीजिएगा कि आप एक लाइन में कितने शब्द लिखते हो और दो शब्दों के बीच में आप कितना जो है गैप रखते हो। इसका अगर आप प्रैक्टिस करके जाओगे तो आपका हाथ जो है अपने आप जल्दी चलेगा। ये हो गया। इसी के बाद मुझे विकास लिखना होगा, तो मैंने विकास को यहाँ पे किया और उसके बाद से मैं इस तरह से आपको दूंगी और विकास क्या होता है वो बताएंगे हम लोग। यहाँ पे यहीं से स्टार्ट करेंगे और इसके बाद से हम यहाँ एंड करेंगे।
आपको प्रैक्टिस, पहला प्रैक्टिस जो करना है वो है कि आप एक लाइन में कितने वर्ड्स लिखते हो, और ये आपको कंटिन्यू Exam में भी फॉलो करना है। मेरा एक लाइन में जो है चार से पाँच वर्ड्स लिखने का पहले से हैबिट है, इसीलिए आपने देखा होगा यहाँ पे मेरा चार वर्ड्स आया। अगर ये स्पेस मैं यूज़ करती तो मेरा पाँच वर्ड आता, इससे ज़्यादा मैं नहीं लिख सकती हूँ एक लाइन में। तो इस तरह से आपको लिखना है पहला चीज़, और इससे पहले प्रैक्टिस करके जाना। सबसे पहले स्पीड में लिखने का सबसे पहला फंडा जो है प्रैक्टिस, वो आपको प्रैक्टिस घर से करके जाना है। दूसरा जो टेक्निक आपको मैं बता रही हूँ कि एक लाइन में जो है कितने वर्ड्स लिखना है, नंबर ऑफ वर्ड्स का प्रैक्टिस करके जाना है, ठीक है। तीसरा जो होगा कि आप लोग जो है अच्छे से लर्न किए हुए रहेंगे। जैसे मुझे वृद्धि पूरा अच्छे से याद था तो मैंने लिख दिया, विकास को भी मुझे लिख देना है, लेकिन अगर मुझे कोई चीज़ याद नहीं है तो उसके बाद से हमें प्रॉब्लम होगी, तो उसके बाद से जो है मैं उसको लिखने में प्रॉब्लम करूंगी। तो तीसरा मेरा जो आपके लिए ये ट्रिक रहेगा कि आप लर्न जो है अच्छे से कीजिए, लर्निंग आपका अच्छे से होना चाहिए। चौथा जो मैं आपको पॉइंट बताऊंगी, जो मैं लिख करके ही बताऊंगी, जिसमें आप लोगों को ध्यान जो है राइटिंग पे भी देना है। आप जब इस तरह से लिख रहे हो, मान लीजिए कि ये चौथा नंबर क्वेश्चन है और इसमें आपको लिखना क्या है कि आपको जो है पाइगेट की थ्योरी लिखना है। हिंदी वाले स्टूडेंट्स को मैं हमेशा बोलती हूँ कि आपके लिए बेनिफिट है कि आप जो है हिंदी एंड इंग्लिश मिक्स करके लिख सकते हो। मानिए कि आपको पाइगेट की थ्योरी लिखना है, ठीक है, तो ट्राई कीजिए कि पाइगेट की थ्योरी ने क्या बताया है, चार स्टेजेस बताए हैं, तो उसमें डायग्राम बता बनाने का भी, डायग्राम बनाने में हमें टाइम जो है कम लगता है। अब इसके पाइगेट थ्योरी के जो फोर स्टेजेस हैं उसको मैं डायग्राम के थ्रू दिखा दूंगी, तो मुझे लिखना तो कम पड़ा ना। तो दूसरा जो मैं आपको एकदम इंपॉर्टेंट ट्रिक और टेक्निक बताऊंगी उसमें डायग्राम का, आप डायग्राम के हेल्प लेकर के जो है अपनी स्पीड को और अच्छा कर सकते हो और उसमें लिख सकते हो। तो जो भी उसका स्टेजेस है उसको मैंने यहाँ पे लिख दिया और उसके बाद एक एक स्टेज को हम डील करेंगे। तो ये चौथा जो टेक्निक आपके लिए मेरा रहेगा कि आप डायग्राम का हेल्प लेकर के जो है अपनी स्पीड को जो है थोड़ा सा एनहेंस कर सकते हो, बढ़ा सकते हो और जल्दी लिख सकते हो। तो ये चार पॉइंट फॉलो कीजिए। पहला तो आप प्रैक्टिस कीजिए, दूसरा जो है लाइन, एक लाइन में कितने वर्ड्स लिखते हो ये प्रैक्टिस करके जाओ, ऐसा ही Exam में भी करो, लर्न अच्छे से करो। एंड चौथा जो है डायग्राम का हेल्प लेकर के अपने आंसर को आप अच्छी तरीके से लिख सकते हो, प्रॉपर वे में लिख सकते हो और कंपेयर टू जो आप नॉर्मली लिखते हो उससे आप जल्दी लिख पाओगे। तो यही मेरा ट्रिक रहेगा स्पीड में लिखने के लिए। प्लीज़ इसको आप Exam में जाने से पहले एक बार फॉलो कीजिए, प्रैक्टिस कीजिए, और अगर आपको प्रैक्टिस करने में कोई प्रॉब्लम आएगी तो आप प्लीज़ मुझे मैसेज कीजिए, कमेंट कीजिए इस वीडियो में, डेफिनेटली हम उसको भी सॉल्व करेंगे। फिर मिलूंगी, till then have a nice day.